हेलो व्यूअर्स, मेरे सिंपल फ़ूड चैनल में आपको स्वागत है। आज हम simple foods में बनाएँगे चना दाल नारियल की खीर। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और आसानी से बना सकते हैं। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। रेसिपी देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो के नीचे दिया हुआ लाइक बटन को प्रेस कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। चना दाल नारियल की खीर बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। यहाँ पे मैं ये कप ग्रेट किया हुआ कच्चा नारियल ले लेंगे। एक कप भिगो के रखे हुए चना दाल। चना दाल को धो के दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख लेंगे। एक से डेढ़ कप जितना चीनी चीनी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तीन कप दूध, दो टेबलस्पून रवा। ये मैं चावल का रवा ले ली हूँ। चावल लेके मिक्सर जार में डाल के दरदरा पीस लीजिए। ये नॉर्मल चावल भी ले सकते हैं, बासमती राइस से भी बना सकते हैं। मैं बासमती राइस से रवा बना ली हूँ चावल का, नहीं तो आप नॉर्मल सोजी भी ये ले सकते हैं। दस से बारह काजू, दस से बारह बादाम, थोड़ी सी चिरंजी, ये ऑप्शनली है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, दो से तीन टेबल स्पून घी। चलो अब प्रोसेस देखेंगे। फर्स्ट एक कुकर ले लेंगे, इसमें भिगो के रखे हुए चना दाल ऐड कर देंगे। इसमें एक से डेढ़ कप जितना पानी ऐड कर लेंगे। पानी ऐड करके एक ढक्कन लगा के दो से तीन विजिल्स आने तक मीडियम फ्लेम पे रख के पकाना है। गैस ऑन करके दो से तीन विजिल्स आने तक मीडियम फ्लेम पे रख के पका लेंगे। तीन विजिल्स आ गए हैं। अब एक कुकर को साइड में रख देंगे और एक पैन ले लेंगे। पैन को गर्म होने देंगे। अब एक पैन में घी डाल देंगे। घी को अच्छे सा मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद ये ड्राई फ्रूट्स डाल के फ्राई कर लेंगे अच्छा सा। मीडियम फ्लेम पे रख के अच्छे से गोल्डन कलर आने तक। यहाँ पे आप पिस्ता, आप चाहे तो किशमिश भी ऐड कर सकते हैं, मन चाहे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। ये थोड़ा कलर चेंज हो गई हैं, अब प्लेट में निकाल दूंगी मैं ये। साइड में रख लेंगे निकाल के। अब यही घी में ये रवा एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे।
ये भुनने के बाद एक डेढ़ मिनट तक अब ऐड कर देंगे कच्चा नारियल ग्रेट किया हुआ। अब ये भी एक मिनट तक भून लेंगे घी में चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे रख के। एक मिनट तक भूनने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे दूध। ये तीन कप दूध है। अभी दूध को बीच बीच में चलाते हुए एक उबाल आने तक पका लेंगे। तब तक हम चना दाल चेक कर लेंगे पकी हुई या नहीं। ये प्रेशर निकाल देंगे और ये ढक्कन निकाल के चेक कर लेंगे। देखो ये चना दाल पक गई है, आपको दिखा दूंगी मैं एक। देखो अच्छा सा पक गई है। अब ये चना दाल को निकाल लेंगे पानी से। अब छन्नी में डाल के निकाल लीजिए, नहीं तो इसी तरह निकाल देंगे। एक बाउल में निकाल दूंगी मैं चना दाल को। देखो ये निकाल दी हूँ मैं बाउल में चना दाल। अब दूध के साइड गई चलेंगे। ये दूध में एक उबाल आने लगा है, बीच बीच में चलाते हुए ही पकाएंगे। ये अच्छा सा पकना स्टार्ट हो जाएगा। फिर दोबारा से हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे रख के चलाते हुए पका लेंगे। थोड़ा टाइम रवा पकने के लिए ही लगेगा। मैं यहाँ पे चावल का रवा डाली थी, आप चाहे तो सोजी भी डाल सकते हैं। दो तीन मिनट तक चलाते हुए पकाने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे ये पका के रखी हुई चना दाल। चना दाल को डाल के अच्छा सा मिक्स कर देंगे। चना दाल डालने के बाद और दो मिनट तक बीच बीच में चलाते हुए पका लेंगे। इसमें थोड़ा सा रवा डालने से ये गाढ़ी रहेगी, नहीं तो गाढ़ापन नहीं रहेगी, इसलिए आप चावल का रवा या सोजी ऐड कर ले सकते हैं। अच्छा सा मिक्स करते हुए पकाएंगे। ये गाढ़ा होने लगा है। थोड़ा गाढ़ा होने के बाद अब ऐड कर देंगे चीनी। चीनी को डाल के अच्छा सा मिक्स कर दीजिए। चीनी डालने के बाद चीनी मेल्ट होके और थोड़ा पतला हो जाएगा, तो अच्छा सा चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे चीनी डालने के बाद। देखो ये अच्छा सा पकने लगा है। अब इसमें ऐड कर देंगे इलायची पाउडर, थोड़े से फ्राई करके रखी हुई काजू बादाम चिरौंजी डाल के अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब ये बनके तैयार हो गया है। गैस को ऑफ कर दूंगी। अब इसको ठंडा होने तक छोड़ देंगे, एक पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ दीजिए। ठंडा होने के बाद अच्छा सा गाढ़ा हो जाएगा ये। देखो ये अब अच्छा सा ठंडा हो गया है, अब अच्छा सा गाढ़ा भी हो गया है। अब एक सर्विंग बोल में निकाल दूंगी।
ये चना दाल नारियल की खीर को गार्निश कर देंगे काजू बादाम चिरौंजी से। बनके तैयार हो गया है टेस्टी चना Dal nariyal ki kheer। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही आसान है बनाना, बहुत ही टेस्टी बनता है। कैसी लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.